पुश्कार आरके चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं आज आपके सामने एक मैं बावा सूट बेबी सूट लेकर आई हूँ जो की पुरा स्वेटर बूट कैप कैप और जे बिटन बनाई है जे बिटन मैंने बनाने नहीं सिखाए तोकि ओल डाड़ी को मैंने पहले इसकी वीडियो बना डाली है जिसमें थोड़ा सा मैंने डिजाइन डाला जे देखो जे एक से डेट साल के बच्चे के लिए है और इसमें धाई सो ग्राम उन लगी है और नौ नबर्स लहीं होगे मैंने इसको बनाया बनाने में बहुत सरल है गले से उपर से शुरू होकर नीची की और जाता है आप अपने बच्चे के साब से लबाई चुड़ाई रख सकते हो जे देखो कैब भी हमने यहाँ शुरू करके नीचे की और गई है चलो आपको बनाना सिखाते हैं कैसे बनाना है इसका मैं लिंक नीचे डाल दूँगी वहां से आप देख सकते हो चलो आपको बनाना सिखाते हैं फिर 76 फंदों से मैंने स्टार्ट किया हैं 6 बटन पट्टी के 8 आगे वाले हिससे के 14 बाजू के 20 पीच्छे वाले हिससे के 14 फिर बाजू के 8 फिर आगे वाले हिससे के और 6 बटन पट्टी के इस तरह हमारे 76 फंदे हो जाते हैं जे देखो मैंने 76 फंदे डालके एक दो तीन चार आठ सलाइया मैंने सीधी सीधी चडाल ली है और एक मैंने बटन होल किया है चलो आपको दिखाती हूँ आगे कैसे स्टार्ट करना जे 6 फंदे तो हमारे बटन पट्टी के हो गए फिर हमारे आगे रिसे के एक दो तीन चार पांच शे साथ और जो आठ में है फंदे डालना उसके आगे धागा घर के जारी डालनेंगे फिर आगा आगे दो जारी डालनी हमने दो फंदे इधर बट गे फिर एक एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा और चोजमे में हमने फिर जाई डालनी एक और दो धागा आगे करके दो दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोज़ा पंदरा सोला स्तारा ठारा उननीस और धागा आगे 20 फंदे मारे फिर होगे 20 फिर धागा आगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा और चोज़ा और ये धागा आगे करके फिर जाली धागा आगे करके फिर जाली फिर हमारे एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ और छे हमारे बड़न पट्टी के आगे उल्टी स्लाई में हमारे जे शे फंदे तो हमारे सीधे ही आएंगे चार छे सीधे फंदे बगकी हमारे सारे उल्टे उदर से भी हमारे छे फंदे सीधे आएंगे जेदे को लास्ट में भी हमारे छे फंदे सीधे पट्टी के आएंगे अब सीधी से लाई पहले छे फंदे तो हमारे सीधे जाएंगे फिर पहले हमने आठ बुने थे अब नो हो गए हो गए एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ और नो फिर हमारी दो जाली पड़ेंगी धागा आगे करके दो जाली फिर पूरे सीधे अब आपको नजर आने लग पड़ेगी कहां कहां जाली आनी है यह देखो जाफे दो जाली आगे दोनों सैड़ो में पड़न पटी हमारी दोने पड़े सीधे सीधे फंदे जाएंगे बाकी सीधा उल्टा ही हम बुनेंगे जाफिर दो जाली धागा आगे करके आपने जाली डालने है दो जाए डाली फिद्धागा आगे इस तरह आप थोड़ा सा बना लो फिर आगे दिखाती हूं क्या करना है ये बटन पट्टी के हमारे सीधे जाएंगे दोनों तरफ से सीधे सीधे आएंगे छे फंदे इधर सीधे शे फंदे इधर सीधे इस तरह आप करके फिर आगे आपको दिखाती हूं क्या करना ये दिखो इतना बन के त्यार हो गया अब हम इसको पाट ये मैंने एक दो तीन चार पांच छे साथ अठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चो़रा, पंधरा, सोला, सारा, ठारा, उन्निस, बीस, इक्यस 21 मैंने जाड़ी डाल ली है जै आपने इससे बड़ा बनाना हो आप फच्शी डाल लो जितने साल के बच्यका या 로 21-ज़ी दाल लिए अब हम इसको डाइड कर लेंगे बाजू के फंदे हम निकाल लेंगे यह आगे वाली हिस्से के इतने हो जाएंगे हम इसको में ले लेंगे जेदेगो आप चाहे तो पहले बाजू बना लो आगे पिछ वाला हिस्सा बाद में बना लो आप चाहे तो अ क्ता है आगे वाले हिस्से के यह आगे बाजू के यह आगे वाले हिस्से के आए अब हमारे बाजू के हम इस तो अपने हम सुई में डाल लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला स्तारा, ठारा, उन्निस, बीस, इक्किस, बाईस, तेईस, चोविस, पत्चीश, चब्विस, ताई, ठाई, उनत्ति, ती कत्ती, बत्ती, तेत्ती, पैंते, छत्ती, सैंती, ठत्ती, उन्ताली, चाली, कताली, बताली, तरताली, चताली, पंताली, छ्याली, संताली, यड़ताली, उनिंजा, पंजास, कुविंजा, बविंजा, तरविंजा, चुरिंजा और पचविंजा और शपिंजा जो 56 फंदे हमारे एक बाजू के हो गए हम इसे एक बाजू के निकाल लिए अब हम बीचे वाले हिस्से के भी स्लाई में डाल लेंगे आप चाहे तो पहले बाजू बुन लो मैं पहले बाजू बुनूंगी जो पीचे वाला हिस्सा वी साथ में आजागा पीचे वाला और दोनों आगे वाले हिस्से एक अठ्थे हम इसकी बनाई करेंगे और बाजू बीच बीच में से दोने तरफ निकाल के यह मारा पीच्छे बाजू आगे दूसरी यह वाली इसे हम छोड़ देंगे मैं पहले बाजू बनाऊंगी इसलिए जहां से धागा निया लगा कर दो जितने हमारे 56 फंदे उदर थे इदे 56 इदर कर लेने चार पांच छे साथ आट नों दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला स्टारा थारा उननीस बीस एक्कीस बाइस देईस अक्टीस शब्यस अस्ताा थैस कट्थ बट टेरिट चा 198 द जाले जाले ट्रेह जाली ट्राव यी जघले ंभाली लावर गलें जाल को नहें जालैंज को आ जाली टाली थ्यत बाली नंजा बडसाट अबन जाला स्विकत Nanza नें जालै ट्रेंट आरिक शपिंजख यह हमारे 56 फंदे हो गए यह फंदे हम बापस इस लाई में डाल लेंगे पहले मैं कली बाजू बुनूगी जहां से हम बापस चले जाएंगे सीधी उल्टी इतने फंदे हमने बुनने बापकी फंदे नि बुनने पहले बाजू बुन के दोन बाजू वहां से फंदे मैं निकालके बाजू बना लूँगी बाद में आगे बिच्छे का हिस्सा आपको बनाना सिखाऊंगी फिर मैं जया आप ऐसे ही बाजू बना लो एसे वासीदी उलटी स्लाईड आलनी है उतने फंदे बनाके आगे पांच मीवी स्लाई में आप फंदे कटाते जाना क्योंकि हमने end में फंदे पूरे करने हैं जितने हमने basta करने हैं कर ख़बोगो नगे फंदा हम नंगें तरफ से क्रफ़आते जाएंगे दुनों तरफ से फंदेंगे कटा करके एंड में जितने अपने फंदे बॉर्डर के रखने है उतने आप रख लेना हम 32 फंदेंगे बॉर्डर के रख लेंगे बाकी फंदेंगें हमने हुली- Czy-可-क करके दोनों तरफ से कटाते जाना दो का एक, दो का एक करते जाएंगे, पांच मी पांच मी सलाई में, इतना आप कर लो, फिर आगे आपको बताती हैं, जे देखो, जे अपना, मैंने दोने बाजू बना लिया, जे देखो, अब हम पीछे और आगे वाला हिस्सा एक खठा कर लिया, जा मैंने थोड़ा सा डिजाइन डाल लाया, पिल ले ते छे फंदे हमारे बटन पट्टी के, और दो फंदे हमारे सीधे, दो उल्टे, दागा पीछे करके तीन सीधे, दागा आगे करके दो उल्टे, दागा पीछे करके तीन सीधे, भागा आगे करके दो उल्टे और बाकी पूरे सीधे उल्टे जाएंगे सिर्फ हमेने आगे आगे इतना दोनों तरफ डिजैन डार लाए बाकी पूरे सीधे सीधी स्लाई पूरे स्लाई सीधी ऐसे बाजू बीच में निकल आएगी पूरे स्लाई सीधी जाएगी इधर मैंने देखो दो फंदे उल्टे तीन सीधे दो उल्टे धागा पीछे करके तीन सीधे धागा आगे करके दो उल्टे धागा पीछे दो सीधे और छे फंदे हमारे बटन पट्टी के उल्टी स्लाई छे फंदे हमारे बटन पट्टी के जो फंदे उदर उल्टे थे ना सीधे इधर उल्टे हो जाएंगे दो उल्टे दो सीधे तीन उल्टे दो सीधे तीन उल्टे दो सीधे बाक्की पुरी स्लाई उल्टी यह देखो इधर से आसे आजाएगा दोनो तरफ से हमने बटन पट्टी के आसे सडो में डेजियन डाला है ऐसे आप पूरा कर लो फिर आपको आगे बताऊंगे क्या करना है आप लबाई के साब से आप जितनी लबाई रखनी चाथे हो आपने बच्चे के साब से उतनी रख़्के फिर आगे आपको बताती हूँ क्या करना है यह देखो बन के त्यार हो गया ऐसे बाजू की सलाई भी कर दनी आपने यह एक से डेट साल के बच्चे के लिए है आप यह बड़ा बनाना चाओ थोड़ा सा जाली और जाल लो इससे थोड़ा जाए और खुला हो जाएगा अब यह मैंने डिजाइन सुई से बनाया है यह देखो जब डिजाइन कलर उन ना इसका के नजर नहीं आ रहा पूरा प्लेन में बहुत अच्छा नजर आएगा यह देखो कैसे बनाना यह आपको मैं बनाना दिखाती हूँ त्रिशा त्रिशा लियाने इसल अपने सुई आप चाब पूरे स्वेटर में भी आसे डाल सकते हो आपको दूसरी साइड में ऐसे ही आ जाएंगे आप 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 स्तरी शीज धगर गनासू आप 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 हमने क्या करना यसे किचिनाया जग जग टूच्चे धो जिलेको जासे नीचे से हम इसको ऐसे बांद देंगे उझे देखो ऐसे आप बना सकते हो आप पूरे स्वेटर में भी बना सकते हो बस दो उल्टे और तीन सीधे बनाए मैंने दो उल्टे तो तीन सीधे आप चाहे पूरे स्वेटर में ऐसे बना कर ऐसे सुई के जाद ऐसे बना सकते हो ऐसे केबल केबल बन जाएंगे संगल कहलो जो मंची कहलो अब हम बटन लगा देंगे अब हम बनाते हैं बूट ये देखो अब इसके साथ हम बनाएंगे बूट ये मैंने 42 फंदे डाले हैं 42 फंदे डालके मैंने एक सीधा और एक उल्टा का बॉडर बनाया है एक सीधा एक उल्टा एक सीधा धागा आगे करके उल्टा धागा पीछे करके सीधा धागा आगे उल्टा धागा पीछे सीधा जे मैंने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, चोदास लगें मैंने डाल ली है, चोदास लगें आप डालके, फिर आगे आपको मैं दिखाती है, जो देखो बॉर्डर मेरा बन गया, अब हम जट जाली डाल लेंगे, इसमें हम ला जोरी बना के भी डाल सकते, जो भी आपका मन करें, उसके लिए क्या करना, एक सीधा बुन लिया, धागा आगे, दो, एक फंदा मैंने उतार लिया, एक सीधा बुन लिया, दो का एक, एक, दो, धागा आगे, दो का एक, एक, दो, धागा आगे, फंदा हमारा बढ़ गया है, साथ में हमने दो का एक कर देना, एक, दो, धागा आगे, दो का एक, एक, दो, दो फंदे सिम्पल बुन के, फिर दो का एक करके, एक फंदा बढ़ावी लेना साथ में, एक, दो, धागा आगे, दो का एक, एक, दो, धागा आगे, एक, दो, धागा आगे, ऐसे आपने पुरी रोग खतम कर लेने, उल्टी स्लाई पूरी उल्टी आएगी दो धागा आगे दो का एक उल्टी स्लाई पूरी उल्टी पूरी उल्टी अब हम जे वाला हिस्सा बनाएंगे जे वाला ये कैसे बनाना जे हमारे चोदा फंदे हम सेंटर वाले चोदा फंदे हमने छोड़ देंगे इदर चोदा उदर छोड़ देंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये चोदा फंदे हमने इधर नहीं बुनने सेंटर वाले चोदा फंदे हमने सीधे बुनने यह हमने छोड़ दिए 14 फंदे इधर शोड़ दिए 14 इधर शोड़ देने और यह वाले फंदे हमने बुनने दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आत, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ दिए 14 फंदे हमने सेंटर वाले बुनने बापस अब सिर्फ 14 फंदे हमने बुनने यह दोनो तरफ छोड़ देने है और सिदी-सिदी सलाइगा ही बुनने, दोनों तरफ से सिदा-सिदा ही बुनना हमने सिदा-सिदा बुनने गए यह दिखो यह हो गया आप क्या करना पंदा उतारा फिर दो का एक इधर भी दो का एक उल्टी सलाइगा ही सिंपल यह से बुनने लेने तरह कि अप्रस्चिंग प्रस्चिंग करना ही बुनने लोग मैं तक हाख फिर दो का वर दो करना आप दा उतारा भागा पीछे फिर दो का एक यह दर भी हमाने दो का एक करना देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस हो गए यह भी इतने है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस अब हमने यहां से फंदे उठाते जाना है अब हमने यह फंदे उठाने हैं इधर से एक दो कितनी चेन है ना चेन चेन से निकालने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और दस यह देखो यह हम सीधे बुन लेंगे इसके साथ यह फंदेगे हैं document अब व्हु पर नहेंगे हैं अब हम जो कितनी चेन साथ यह विन लेंगे हैं आ उल्टी स्लाई, उल्टी स्लाई भी हमने सीधी ही बुननी अब, अब सीधी सीधी स्लाईयां ही सारयां जाएंगे कि अञेखिए याखिज़ इसका सारयां सीधी स्लाईया ही। आर स τー सार Clement अब इधर से भी हम दस पंदे उठाएंगे एक दो तीन चाव पान छे साथ आठ नौ और दस यह हम साथ ही बुल लेंगे पीछे से हमने उठाने थे एक दो तीन चाथ पांच छे साथ आठ नौ और दस पीछे से उठाने थे ज़े चेन आ जाएगी ना दोनों तरफ एक जासी जे भी हम साथ ही बुल लेंगे झाल झाले जिए एक झाले करें पीजा आठ बुल बुल पीजए पार ट्याएव अब हमने दोनों तरफ सीधी सीधी सलाइया बनाने हैं किसनी एक दो तीन छे सलाइया तीन चार आठ सलाइया एक तो हमारी हो गई तीन और चरा नहीं है हमने आठ सलाइया करनी है एक दो तीन चार जिपना कर फिर आगे आपको मैं दिखाती हूं क्या करना जे देखो एक दो तीन चार पांच दस सलाइया मैंने सीधी सीधी डालके बाद में चार सलाइया मैंने सीधी और उल्टी डाली है इदर से सीधी इदर से उल्टी ये वाला पॉर्षन हमने बनाना है ये वाला एक दो तीन चार पांच दस सलंगा सीधी सीधी डालके चार सलंगा मैंने सीधी उल्टी डाल लिए इधर से सीधी इधर से उल्टी अब हमने क्या करना है आप चाहे तो जहां से जी देखो ये ना इसके साथ बिल्कुल जहां से फंदे उठा सकते हो एक जी उपर से उठाना है तो उपर से लेने सारे ऐसे नहीं तो आप साथ साथ भी उठा सकते हो यह देखो यहां से उठाया बंद करते जाना साथ साथ जितने फंदे हमारे ये वाले हैं उतने ही हमने नीचे से उठाये हैं यहां से लिपते जाना यहां से बंदे हाई में यहां से लिए कास्ट से एड़ियम यह हाई यहाई यह विए करते लिए यह जुद्दर्ण यहां से उठाकर जो आपने ऊपर से उठाने चुरू किये दो उपर से लेने, नीचे से चुरू की तो नीचे से लेने, यहां से लेकर जहां से डालके जापको मुश्कल लगे तो आप फंदे कठ्थे उठालो स्लाइस से ऐसे आ जाएगा जापको मुश्कल लगे तो आप ऐसे ठाने एक को आपको बता देती हूं ऐसे ऐसे उठाते जाना यह देखो ऐसे आपने उठा लाने यह सीधी उल्टी स्लाइगा डालने के नीचे से बिल्कुल बिल्कुल नीचे से दोनों तरफ से आप आपको सान लगेगा जहां से आशे ऩू कि अटै यहां यह पूरा बने आपको ऐसे आप पूरा उठा के फंदे बंद कर लाओ जो देखो आप चाहे तो पूरी इस लाई में कठे फंदे उठा के भी कर सकते हूं भी ऊजए असे लाई पाल से लाई में कर सकते हूं पूरी इसकी इस लाई खुगнут है इसके कर सकते हूं लाई पूरी झाल साथ्प हां कि अब बना अब हमने जीवाला पॉर्शन हमारा बना अब हमने एक दो तीन चार आर्ट स्लाइन आप हमने सीधी सीधी की चड़ाने है सीधी सीधी कि दोनों तरफ से सीधी सीधी स्लाइया अपने चड़ाने हैं इतना कर लो फिर आपके आग पर बखाती है यह देखो यह मैंने आर्ट स्लाइन चड़ा लिए एक दो तीन चार आर्ट स्लाइन चड़ाने के बाद अब हमने फंदे बीच बीच में कटाने हैं स्टारटे में एक फंदा केट आएंगे एक दो तीन- चार पांच शे शाथ आठ यौन 10-1ौन बाई फंदे रखके हमने friendship लगा लेका लिया और सेंट्र में मैंने इकतर के एक दो तीन चार पांच छे साथ आठाट नवो दस क्यारा बारा तेरा चोधा तृधा फंदंगर में रखे इसकी बिल्कुल देखो झो हमने यह बनाया ना इसकी सेथ में एक समने हमने घुल नों कि तरफ उप हमने एक दो तीन चार फंदे हमने एक साथ कटाने है यह देखो कैसे झाल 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 जहां भी हम दो का एक कर देंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा हमने चोड़ा फंदे रखे थे थे ना एक हमने कटा दिया एक हम यहां से फिर दो कई कर देंगे कर देंगे कि दो स्लाईयों एक उल्टी स्लाई में हमने कुछ नहीं करना वह सीधी पुर्ण नहीं है एक स्लाई में और पंदे कटाएंगे फिर बंद कर देंगे जहां भी दो का कि उल्टी स्लाई पूरी सीधी जाएगी कि दो स्लाई प्रेंगे प्रेंगे क्रेंगे क्रेंगे झाल झाल पूरी सीरी जाएगी सीरी स्लाई फिर एक फंदा उतारा दूस्ला बना फिर दो का एक झाल झाल फिर दो का एक फिर दो का एक बाई बाई फंदे इदर रखे से हमने 14 फंदे बीचकार रखे थे दोनों तरफ से हमने फंदे एक दो तीन चार चार फंदे हमारे एक स्लाई में कटे अठ फंदे हमारे काम होगे या फिर दो का एक उल्टी स्लाई पूरी सीधी जाएगी फिर हम फंदे आदे आदे करके बंद कर देंगे पूरी सीधी जाएगी यह देखो अधे अधे फंदे मैंने कर लिए अब इसे बंद कर देंगे आप सुई के साथ बंद भी कर सकते हो और स्लाई के साथ ही बंद कर सकते आपके जैसे आपका मान करें यह देखो एक फंदाई स्लाई से एक दूसरी स्लाई में आसे हम पूरा बंद कर देंगे आसे पूरा स्टिच कर देंगे अब हम जहां से पूरी स्लाई कर देंगे अब हम जहां से पूरी स्लाई कर देंगे ऐसे स्लाई करके यह सब स्टिच कर दो यह स्लाई आसे आसे यह हो कर दो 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 फासे आप पुरा आसे स्टिच कर देना कि आज हम कैप बनाने जा रहे हैं इसके लिए मैंने आठ फंदे डाले हैं आठ फंदे डालके धागा आगे एक फंदा हमने वैसे बुन लिया धागा आगे जाली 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 लास में फंदा हमारा सिंपल उल्टी स्लाई पूरी उल्टी बुनने पूरी उबटी से दिस लाइ आगे हमने एक फंदा बुना था अब हमने एक फंदा उतारेंगे एक बुनेंगे धागा आगे दो फंदे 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 बुनेंगे उल्टी स्लाई पूरी फिर उल्टी पूरी उल्टी पूरी उल्टी पिर हमने तीन फंदे पुने दागए एक दो तीन ठागा गार एक दो और थीन ठागा दॉ और तीन धागा आगे एक, दो और तीन धागा आगे वान, टू, और त्री फिर धागा आगे लास्ट में फंदे दो ही आने हैं हमारे उल्टी स्लाइफरे उल्टी और पहले हमने एक फंदा बुना था फिर दो फिर तीन फिर अब 4 हो जाएंगे फिर 5, 6, 7 ऐसे करके आपने बुनते जाना है ऐसे हमने जाली डालके हमने 4 जाली डाल ली है 4 जाली डालके हमारे फंदे 92 संदे हो गए है 92 संदे करके लास्ट में दो संदे ही आने है देखो 92 फंदे डालके आप हमने सिम्पल सिधा उल्टा बुनना है बिल्कुल सिम्पल आप कोई फंदा बढ़ाना नहीं हमने सिधा उल्टा बुनके फिर आगे आपको बताती हूं क्या करना थोड़ा सितना सामने सिधा उल्टा बुनके फिर आगे आपको दिखाती हूं क्या करना है यह देखो मैंने आप फंदों से चुड़ू की थी फिर हमने चोरांस जाली डाली जेवालिया उसके बाद हमने सीधा उल्टा 24 लाइया हमने डाल ली अब हमने कत्ती फंदे इधर कर ले हैं कत्ती फंदों का हमने सिर्फ बुनना है दोनों तरफ से हमने सीधा सीधा बुनना दोनों तरफ से सीधी सलंगा ही चड़ानी है आठ पंदल शुड़ू करके हमने 92 फंदे कर लिए थे अब उनको हमने 300 में डवाइड कर देना एक ही साइधर आजएगा एक ही साइधर बनेंगे और एक सेंटर में बनाएंगे अब क्या करना देखो यह पहले फंदा उतारा दूसरा भी उतार लेना तीसरा हमने बनना और यह फंदा इसके उपर से आसे उतार देना बाकिछ लाई पूरी सीधी अब हमने दोनों तरफ से फंदे एक एक फंदा कटाते जाना तब तक कटाते जाना जात तक रीछे पट्टी साथ फंदे ना हो जाएं इधर वे तीन पंदा के पहले एक फंदा छोड़के दो का एक कर लेंगे उल्टी स्वाई पूरी सीधी इसी तरह जैसे मैंने जे फंदे दोनों तरफ से एक फंदा कटाते जाते जाते हैं ऐसे हमने पूरी बनाना साइड बस सीधी सीधी चलेंगा ही जानी है एक फंदा उतारा दूसरा भी उतार लिया तीसरा फंदा बुना और इसके उपर से ऐसे जो फंदा हमने उतारा ना ऐसे आप पूरा बना लो फिर आगे आपको बताते हूं जे देखो ये बन गया हमारे कती फंदे थे कती फंदों में पांच फंदे जब रहे गे हमने ऐसी पट्टी ही बना ली पांच फंदों की दोनों तरफ से फंदे हम एक एक करके से कटाते गे इसी तरह हम दूसरा बना बना लेका फंदों कंवा उसमें बदम बनाते हैं पहले वलो जैसे हमने आप यह वाला आ थीम से इवद्ण वेदा लूँ अरप के दोनों तरफ ए में आपको बताते हैं आपसी बनाना अब डूसरा तरफ भी बनाrif यह देखो दोनों तरफ हमेने बना लिया सेंटर में हमारे 30 फंदे आ गए दोनों सेड़ में कत्ती कत्ती थे सेंटर में हमारे 30 फंदे आप इसको क्या बना आना इसकी वह वह आपको दिखाती है पहले उल्टी स्लाइब पूरी उल्टी आएगी कि अगे आएगा अगा है आज है है अग्याए आट फंदों से शुरू गवा था ने इन्टी फंदे हमारे हुए थे उसमें हमने कत्ती कत्ती दोनों साइड़ में रखें आप क्या करना आप अब हमने ध्यान से जे दो का एक करते जाना, दो का एक किया, पांच फंदे हमने, दोनों तरफ से पांच पांच फंदे हमने कटाने आए, उल्टी सलाई पूरी उल्टी, इधर बे, दो का एक, उल्टी पूरी उल्टी, फिर सीधी सलाई आगी, फिर दो का एक, दोनों तरफ से आपने एक एक फंदा कटाना, पांच फंदे कटाने, दो हमने कटा लिए, तीन और कटाने हैं, आप पांच फंदे ऐसे कटा कर, फिर आगे आपको दिखाती हूँ क्या करना, पांच फंदे मैंने, हो गे मारे, अब उल्टी सलाई, उल्टी सलाई में क्या करना हमने, जो फंदे हमने कटाये थे न, वो हमने उठाने हैं, यह देखो, पांच फंदे हमने बंद किया थे, पांच फंदे हमने दोनों तरफ से उठाने हैं, हमारा फ्लैक बन जाएगा, अब इसी तरह आप दोनों तरफ से पांच पांच फंदे बापस उठा लो, यह केक हमारा हो गया, अब दूसरा, पांच फंदे हमने उठाने, फाई फाई फाई, इसी तरह आप दोनों तरफ से फाई फंदे उठाकर, फिर आगे आपको दिखाती हूँ क्या करना, यह देखो यह बन गया, अब जहां से हमने फंदे शुरू किया थे, वहां से हम पहुंच गए, यह देखो, आप चाहर तो ऐसे आप बंद करके जहां सुई से सी भी सकते हो, इस फंदों का पूरा बंद कर दो, बंद करके सुई के साथ सी सकते हो, नहीं तो आपने ऐसे उठाना है फंदे, जहां से खतम हुआ ना, उतने फंदे इठाने हैं जितने हमने इस लाई में हैं, तीस फंदे हैं, तीस फंदे यहां से हम उठाएंगे, जहां से हमने शुरू किया था ना, वहां से ही, जो देखो, जो आपने उपर से ठाने, उपर वाला लेना, जो आपने नीचे वाल ठाने, नीचे वाल लेना, जो आपने ये वाल ठाने, ऐसे लेने आपने, जो आपने, जो आपने, आसे पूरे ठालो यह जिदे धागा उदर उदर की तरफ जाना हमने असे पूरे असे पूरे एज गा जाना हमने आसे पूरे एज जितने फंदे हमारी इस लाई में थे तीस और तीस ही हमने जहां से उठाने फिर कैसे करने हम दोनों को बंद करते हैं जैसे आम स्वेटर हम बंद करते हैं तीदे की कट कटिंग करते हैं आपको पूरा में करके दिखाती हूं यह दिखो यह बनके त्यार हो गया अब हम यहां तक इसकी सिलाई कर देंगे यहां से लेकर जहां तक हमने सी डिसी स्लाई डाल लिया न इतनी इतनी आप स्लाई करके यह दिखो आपकी कैप त्यार होगी यह आपको लगा थोड़ा से इसमें कुछ डिफरेंट है तो आप इतनी इतनी स्लाई भी कर सकते हूं इतनी इतनी इस तरह हमारा जैस पुरा बेबी सूर त्यार हो गया जी भी जी स्वेटर भी जी बूड के आगे मैंने डोरी डाल दी बूड बनाए थे डोरी बनाके डाल दी डोरी कैसे बनाने आपने अब धागे को ऐसे तीन बार ले लो तीन बार लेकर यहां से ऐसे गुलाई करके इसके ऐसे फोल्ड हो जाएगा आपके बूड के साब से राउंड ले लेना कितना लंबा चाहिए आपको यह मैंने मिटन बनाए थे इसकी वीडियो मैंने और राड़ी पहले बनाके आपको दिखा चुकी हूँ इसका लिंक आपको मैं डाल दूँगी यह बनके पुरा सूट त्यार हो गया थैंक्यू झाल दूआए नुड़ा झाल दूँजा झाल दूब।